Hello बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. आज हम लोग डिस्कस करेंगे बेटा इस वीडियो में फूड फीडिंग एंड डाइजेशन के बारे में, वो भी किसका, Herdmania का। इसके पहले वीडियो में हम लोगों ने Herdmania का पूरा alimentary canal, I mean digestive system और डाइजेस्टिव ग्लैंड स्टडी कर लिया है। तो हम चलते हैं बेटा यहाँ पे फूड फीडिंग एंड डाइजेशन की तरफ। जैसे Herdmania में क्या हुआ कि इसने फूड लेना शुरू कर दिया, जो ही ये फूड लेने की प्रोसेस स्टार्ट हुई तो हम डाइजेस्टिव सिस्टम स्टडी करना शुरू कर देते हैं। ये कैसे फीडर होते हैं, प्लैंकटन होते हैं, डायटम्स को लेते हैं, यानी सूक्ष्म जीवों का ये फीडर फीडिंग करते हैं। अब सूक्ष्म जीवों का फीडिंग करने के लिए इनके पास एक स्पेशल सिस्टम होता है, ये सिलियरी फीडर होते हैं। सिलियरी फीडर का मतलब ये होता है बच्चा कि जैसे ये किसी भी भोज्य पदार्थ को काट छाट करने में सक्षम होते हैं। इनके पास जो टेंटिकल्स पाए जाते हैं, टेंटिकल्स मतलब ऐसे कह सकते हो ऐसी संरचना पाई जाती है, टेंटिकल्स ऐसा दिखलाई देता है। जैसे इसके पहले क्लास में आप लोगों ने ऑरेलिया के ऊपर, ओबेलिया के ऊपर टेंटिकल्स पढ़ा होगा, क्योंकि आप सेकेंड ईयर में हैं, फर्स्ट ईयर में आप लोग ऑलरेडी ये क्लासेस देखे होंगे, सॉरी। तो वहाँ पे क्या था बच्चा कि हम लोग ये देखते थे टेंटिकल्स क्या करता था, सेंस के लिए काम करता था। वैसा सेंस यहाँ पे भी काम करेगा, लेकिन ये कैसा सेंसेशन यहाँ दिखाएगा, यहाँ पे जो सेंस इसका प्रोवाइड होगा वो केमिकल रिसेप्टर की तरह, यानी ये केमिकल को टेस्ट करेगा, फूड मटेरियल को टेस्ट करेगा। अगर वो यूजफुल है तो इसको इंटेक करेगा, नहीं तो बाहर की तरफ रिजेक्ट कर देगा। और ये जो सिलियरी फीडर है, यहाँ पे सिलिया होती है जो अपने बीट के कारण वाटर करंट से आने वाले फूड मटेरियल में जो अच्छे पार्टिकल हैं उनको तो इंगल्फ करेगा नहीं, बाकी चीज़ों को बाहर निकाल देगा। तो चलते हैं जरा इसकी तरफ, जो फूड फीडिंग एंड डाइजेशन है। आप लोग ऑलरेडी जानते हो बेटा कि जो डाइजे इसका फूड होता है, Herdmania का फूड, हमने पहले ही अभी बोला कि कौन सा होता है Herdmania का फूड, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म ही होंगे। तो चलते हैं इसकी तरफ। Due to sedentary habit, sedentary habit का मतलब क्या होता है, ऐसी हैबिट जिसमें कोई भी चीज़ें स्थिर हों। तो ये Herdmania क्या होता है, अपनी सीडेंट्री हैबिट का मतलब एक जगह स्थिर होता है, और इसकी जो फीडिंग मैकेनिज्म है ये ऐसा नहीं होता कि कूद के या लपक के किसी चीज़ को पकड़ ले, ये स्थिर रहता है। इसके पास वाटर करंट के थ्रू जो एंटर होगा उसी को ये इंगल्फ करेगा और डाइजेशन कंप्लीट करेगा। तो सीडेंट्री का मतलब I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। चलते हैं आगे। Herdmania is a ciliary और फिल्टर फीडर। सिलियरी और फिल्टर फीडर मतलब क्या हुआ कि ये छान देता है, किसी भी फूड मटेरियल को छान के या काट छाट करके लेता है। द फूड कॉन्सिस्ट ऑफ, जो इसकी फूड होती है वो क्या है, माइक्रोस्कोपिक प्लैंकटॉनिक। प्लैंकटॉनिक मतलब फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंकटन, आप लोग अच्छे से जानते होंगे, जो सूक्ष्म जीव होते हैं, ऑर्गेनिज्म सच एज कौन कौन, एल्गी, डायटम्स, यानी माइक्रोस्कोपिक जो एनिमल होंगे, सूक्ष्म जीव होंगे, प्रोटोजोअन्स होंगे, और एल्गा, ये भी माइक्रोस्कोपिक ही तो है, या थोड़ा सा उससे बड़ा आप कह सकते हो।
फिर उसके बाद है इनफजोरियंस, यानी इन सबको ये क्या करता है, ई टी सी, इन सबको ये अपने फूड मटेरियल के रूप में इंटेक करता है। देन बात आती है बेटा फीडिंग की, तो आप लोग पहले इसको एक बार फिर से जान लें। ये सूक्ष्म जीवों का भोजन करता है, माइक्रोस्कोपिक प्लैंकटॉनिक। प्लैंकटॉनिक का मतलब यहीं पे आप सारी चीज़ें स्टॉप कर दो, इन चीज़ों को जानने की जरूरत नहीं पड़ेगी। प्लैंकटॉन का मतलब ही होता है जू प्लैंकटॉन एंड फाइटोप्लैंकटॉन। जू प्लैंकटॉन यानी समुद्र में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीव, वो माइक्रोस्कोपिक होने चाहिए, प्लस समुद्र में पाए जाने वाले वो प्लांट जो छोटे छोटे हों यानी माइक्रोस्कोपिक हों, तो उनको हम फाइटोप्लैंकटॉन कहेंगे। और फाइटो, फाइटोप्लैंकटॉन हमने बोला फाइटोप्लैंकटॉनिक। तो आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा बेटा कि जू प्लैंकटॉनिक और फाइटोप्लैंकटॉनिक क्या होता है। चलते हैं फीडिंग की तरफ। आउटवर्ड, आउटवर्ड का मतलब ये होता है बाहर की तरफ या एक्सटर्नल। आउटवर्ड का मतलब ये होता है बाहरी या एक्सटर्नल। बीटिंग, जो इसके पास बाहर की तरफ ऐसे सीलिया बीट कर रहा है, इसके फेरिंग्स वाले पोर्शन में और माउथ वाले पोर्शन में, बक्कल कैविटी वाले में आप देखे होंगे कि सीलिया का हमने बताया था कि एक फोल्ड देखा जाता है, उसके नीचे बैंड होता है, सीलरी बैंड होता है। कहाँ पे होता है? बक्कल कैविटी वाले रीजन में आपने देखा होगा इसके पहले डाइजेस्टिव सिस्टम के डायग्राम में। Beating of lateral cilia lining, जो lateral cilia lining laterally situated है, the stigmata setup. Stigmata setup, आपने स्टिग्मेटा का डायग्राम, ये जो आपने Herdmania का जब डाइजेस्टिव सिस्टम बनाया होगा तो यहाँ पे कुछ ऐसे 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 ब्रांचेस थे, इन ब्रांचेस को एक दूसरे से ऐसे अटैच कर रहा था जो वही स्टिग्मेटा था बेटा। हमने डायग्राम में भी लिख दिया है नीचे की तरफ, यहाँ पे आप अपने डायग्राम को देखोगे तो यहाँ पे हमने नेमिंग किया है स्टिग्मेटा को। स्टिग्मेटा क्या है? Stigmata setup a constant water current. ये वाटर करंट को सेटअप करता है कि एक कांस्टेंट रीजन में जाए, ये नहीं कि जैसे मन तैसे झोंके के साथ ये चला जाए। देन आता है कि करंट को जो कैसे इंटर करा रहा है कांस्टेंट एक्टिविटी के साथ, which enters through the mouth. जो इंटर करता है ये करंट, वाटर इंटर करता है, जो कांस्टेंट करंट है वाटर का, भाई वाटर बड़ी स्पीड से जा रहा है, अचानक से क्या हुआ, इसको ये लो कर दिया। कौन लो किया? ये स्टिग्मेटा, यानी इसको कांस्टेंट कर दिया। कहां तक जाने के लिए? Enters through the mouth, mouth के through, and buccal cavity, mouth में गया, फिर बक्कल कैविटी में इनटू द फेरिंग्स. और ये सारी फंक्शन हो कहाँ रही है? फंक्शन फेरिंग्स में, क्योंकि इसके पास स्टिग्मेटा पाया जाता है फेरिंग्स के ब्रांचियल रीजन में। देन क्या है? द ब्रांचियल टेंटिकल्स फॉर्मिंग, जो ब्रांचियल टेंटिकल्स हैं, क्योंकि वहां पे हमने दिखाया था टेंटिकल्स आप लोगों को, जो ये वाली डायग्राम थी बेटा आप लोगों को याद होगा, यहाँ पे हमने टेंटिकल्स दिखाया था इस वाले पोर्शन में, ब्रांचियल रीजन में। ब्रांचियल रीजन ये एट्रियल हो गया, ये ब्रांचियल हो गया। माउथ वाले पोर्शन के नीचे जहां बक्कल कैविटी पे हमने दो ठो सिलियरी बैंड बनाया था, वहीं पे हमने एक फोल्ड को दिखाया था और फिर क्या दिखाया था, टेंटिकल्स। तो वहीं पे क्या है बेटा कि ये टेंटिकल्स क्या कर रहे हैं, ब्रांचियल टेंटिकल्स यहाँ मौजूद है, फॉर्मिंग अ सॉर्ट ऑफ साइब, ये एक छोटी सी चलनी नुमा काम करते हैं। चलनी जैसे हम आ, वो आटे आटे को क्या करते हैं हम ऐसे डाल के चलनी में ऐसे ऐसे चालते हैं ना, तो आटे का जो बाहरी कण होता है, बड़ा बड़ा कण, वो ऊपर रह जाता है, बाकी चीज़ें नीचे चली जाती हैं। वैसे ही क्या होता है कि ये क्या करता है, चलनी का ही काम करेगा। ये टेंटिकल्स बना दिया वहाँ पे चलनी, और ये साइब मतलब चलनी होता है बेटा, याद रखना। ये करता क्या है, प्रिवेंट कर देता है, रोक देता है लार्जर पार्टिकल्स, बड़े पार्टिकल्स को रोक देता है, बट अलाउ, लेकिन अलाउ किसको करता है, अलाउ कर देता है, यानी एंट्री उसकी रोकता है जो बड़े पार्टिकल हैं, और अलाउ किसको करता है, जो छोटे पार्टिकल होंगे, माइन्यूट फूड पार्टिकल, जो छोटे फूड पार्टिकल हैं उनको अलाउ कर देता है अंदर जाने के लिए। टू इंटर्स, अंदर जाने के लिए, द फेरिंग्स, कहाँ पे, द फेरिंग्स में, एलांग विथ, और ये किसके साथ जा रहा है, along with the water current, जो वाटर करंट के साथ फूड मटेरियल आ रहे हैं। जैसे यहाँ पे हम एक डायग्राम हल्का सा दिखा दें आप लोगों को। मान लो कि ये ये वाली इतनी पोर्शन किसकी है, ये पोर्शन हमने देख लिया कि यही चीज़ें हैं माउथ की, यहाँ पे माउथ हो गया, ये पोर्शन बक्कल कैविटी वाला टेंटिकल्स वाला रीजन, यहाँ पे ऐसे ऐसे टेंटिकल्स को ड्रा कर दें, और यहाँ से फेरिंग्स स्टार्ट हो गया, और ये पूरी ब्रांचियल कैविटी, ये हो गई ब्रांचियल कैविटी। तो हमको यहाँ पे ध्यान देना है बेटा कि जब वाटर करंट के थ्रू ऐसे ऐसे स्पीड से वाटर चली जा रही चली जा रही है और इसके थ्रू जू प्लैंकटन और फाइटोप्लैंकटन एंट्री कर गए, तो यहाँ पे ये टेंटिकल्स क्या करता है, ये यहाँ पे काट छांट करने का काम करने लगता है। ये शुरू कर देगा एक चलनी का काम, चलनी का मतलब छानने वाला काम शुरू कर देगा, छन्नी की भांति छानने लगेगा। जो बड़े पार्टिकल होंगे उसको ये यहीं से क्या करेगा, रिजेक्ट कर देगा, जो स्मॉलर पार्टिकल होंगे उसको ये रिसीव कर लेगा, एक्सेप्ट कर लेगा या रिसीव कर लेगा, वही मतलब हुआ बेटा। देन क्या होता है कि जो ये चीज़ें एक्सेप्ट किया हो वो तो अंदर चली गई फूड फीडिंग एंड डाइजेशन के लिए, लेकिन एक प्रोसेस ये और करता है कीमो रिसेप्टर, यानी ये केमिकल को टेस्ट कर रहता है कि कौन से मटेरियल इसके लिए यूजफुल है और कौन से पॉइजनस या हार्मफुल है, उसको रिजेक्ट कर देता है। तो आगे चलते हैं बच्चा, यहाँ पे आपने देखा कि ये क्या कर लिया कि करंट के थ्रू जो आए हुए फूड पार्टिकल हैं उसको एक्सेप्ट करेगा जो अच्छे होंगे, और जो बड़े पार्टिकल होंगे उसको बाहर कर देगा। टेंटिकल कार्य क्या करता है, टेंटिकल आर कीमो रिसेप्टर, ये एक प्रकार का कीमो रिसेप्टर होता है। कीमो मतलब केमिकल, रिसेप्टर मतलब उसके सेंस को ग्रहण करने वाला, केमिकल के सेंस को ग्रहण करने वाला। देन हम बात करते हैं बेटा डाइजेशन की, जिसमें डाइजेशन होता है किसी भी एनिमल में डाइजेशन जो कंप्लीट होता है वो होता है डाइजेस्टिव सिस्टम में। जब हम डाइजेशन की बात करेंगे तो वहाँ पे कुछ ग्लैंड होंगे, डाइजेस्टिव ग्लैंड। तो आपने डाइजेस्टिव ग्लैंड दो ही यहाँ पे पढ़ा है, एक पढ़ा है लीवर, दूसरा पढ़ा है क्या, pyloric gland. जो लीवर है ये कुछ एंजाइम सिक्रीट करेगा जिसके द्वारा डाइजेशन होगी, और pyloric ग्लैंड ऑलरेडी हमने बता दिया था उस पिछले क्लास में कि ये पैंक्रियाज की भांति फंक्शन को करता है। तो जरा आगे हम नोट्स में देखते हैं क्या है। इन स्टमक ऑफ Herdmania, किसके, Herdmania के स्टमक में क्या होता है, फूड इज डाइजेस्टेड, जो फूड है ये डाइजेस्ट होते हैं कैसे, बाय द enzymes, enzyme के द्वारा। प्रेजेंट, किसके प्रेजेंट में? प्रेजेंट इन द liver, और ये लीवर में प्रेजेंट रहते हैं। कौन चीज़ें? एंजाइम जो है डाइजेशन को कंप्लीट कराता है, और ये है का क्या चीज़? लीवर में मौजूद जो एंजाइम है Herdmania के, ये डाइजेशन को कंप्लीट करता है, जो सिक्रीट करते हैं कुछ एंजाइम। एमाइलेज, कौन से एंजाइम को ये सिक्रीट कर रहा है? जैसे एमाइलेज है, हाइड्रोलाइजेज है, स्टार्च है। देखो अब ध्यान देना, एमाइलेज, हाइड्रोलाइजेज और यहाँ पे स्टार्च। स्टार्च जो होता है ये ऑलरेडी कार्बोहाइड्रेट का ही पार्टिकल है। जो बड़े पार्टिकल होते हैं, जैसे ग्लूकोज के दो कण मिलेंगे तो माल्टोज बनेगा, और ग्लूकोज के अगर बहुत सारे कण मिल गए, यानी 10 से ज़्यादा, 11 से ज़्यादा चैन बन गए, तो वो स्टार्च में बदलने लगता है। तो यहाँ पे ये क्या हुआ बेटा कि ये माल्टोज बना लिया। आई मीन फार्मूला क्या होता है? Glucose plus glucose, glucose plus glucose अगर हम कर दें, आप लोगों को ये चीज़ें ऑलरेडी याद होंगी, केमिस्ट्री में ये पढ़े होंगे, बायोकेमिस्ट्री में आप लोग पढ़ लेंगे, और नहीं पढ़े हैं तो हम आपको यहाँ बता दे रहे हैं बेटा कि ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज क्या होता है? ये हो जाता है माल्टोज, माल्टोज। और जो माल्टोज होता है, ये आप माल्टोज देख रहे हैं यहाँ पे, ये माल्टेज हो जाएगा, क्योंकि जो ही स्टार्च टूटेगा माल्टोज में, और माल्टोज को यहाँ पे तोड़ने के लिए, माल्टोज को स्पेशली तोड़ने के लिए माल्टेज की आवश्यकता होती है। जो एंजाइम यहाँ मौजूद होता है उसे माल्टेज कहेंगे। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है माल्टोज की, तो ये यहीं पे रहने दो। आप इतना समझो कि ग्लूकोज और ग्लूकोज मिल के बना लेते हैं क्या? माल्टोज बनाते हैं। जो इसका फार्मूला होता है C six H twelve H twelve O six plus C six C six H twelve O six equal कर देंगे, क्या होगा? यहाँ पे होगा C twelve C twelve H twenty two H twenty two O eleven plus H two O. ये जो बना है बेटा, ये हमारा होता है डाइसैकेराइड, क्योंकि यहाँ पे दो यौगिक मिले हुए हैं, ग्लूकोज के दो यौगिक मिलके एक माल्टोज को बनाए हैं, ये हो गया डाइसैकेराइड। यह है कि इसका कार्बोहाइड्रेट का एक ओलिगोसैकेराइड में पाया जाने वाला यौगिक है। तो यहाँ जो हमने बना लिया कि ये हमारे पास जो माल्टोज बना, अगर माल्टोज को भी तोड़ना है आगे तो माल्टेज की आवश्यकता पड़ती है, तो हमको इतना देखना नहीं है। चलते हैं इसकी तरफ। यानी एमाइलेज ऑलरेडी क्या करता है, इसको तोड़ता है, स्टार्च को तोड़ देता है इनटू माल्टेज में। और हाइड्रोलाइज, हाइड्रोलाइजेज, ये ध्यान देना, हाइड्रोलाइजेज, ये एमाइलेज ये तोड़ने का काम करता है बेटा, ये एंजाइम है, ठीक है। देन बात आती है प्रोटीएज की। ये जो प्रोटीएज है ये प्रोटीन को तोड़ता है। Protease break down protein, protein जो मौजूद होगा इसके डाइजेशन में, प्रोटीन अगर मौजूद है तो ये तोड़ने वाला एंजाइम लीवर से कौन सा निकलेगा, प्रोटीएज। फिर इसके बाद है एंड लाइपेज।
And lipase act on fats. यानी अगर हम लिपिड की बात कर लें या फैट की, फैट ही लिपिड है, अगर हम लिपिड की बात करें या फैट की, तो उसको ब्रेक डाउन करने के लिए लाइपेज नामक एंजाइम की आवश्यकता पड़ती है। तो ध्यान देना बेटा, बहुत सारे एंट्रेंस में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है और आपके ऑब्जेक्टिव में कभी-कभी आ जाता है यह क्वेश्चन कि प्रोटीन को तोड़ने के लिए कौन से एंजाइम होती है, प्रोटीएज होती है। जो स्टार्च है उसको एमाइलेज, और माल्टोज को तो स्टार्च टूटा माल्टोज बना, और माल्टोज अगर टूटेगा तो उसको तोड़ने के लिए कौन आता है, माल्टेज आता है, और वहाँ टूटने के बाद वो ग्लूकोज के दो यौगिक में चले जाते हैं। अगर बात की जाए नेक्स्ट की, जो लिपिड है या फैट है उसको तोड़ने के लिए लाइपेज की आवश्यकता होती है। तो आप लोग इसका, इसको नोट डाउट कर लें, हम नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। जरा आप लोग इसको नोट आउट करें बेटा। तो चलते हैं बेटा, जो हमने डाइजेशन अभी देखा, डाइजेशन के आगे का पार्ट जरा देख लेते हैं क्या है। The function, the function of pyloric. ध्यान देना, हमने यहाँ पे आपको बताना चाहा कि जो pyloric gland है ये कैसा होता है, लाइक पैंक्रियाज। आप लोग वर्टिब्रेट में पैंक्रियाज का फंक्शन जानते हैं कि वो बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम का सिक्रेशन करता है जिससे डाइजेशन कंप्लीट होती है। सेम एज यहाँ पे भी वो पाइलोरिक जो है ये पैंक्रियाज की भांति ही काम करेगा। Digestion is completed and digestion is completed and the digested food, और जो डाइजेस्टेड फूड है एब्जॉर्ब्ड, जो ये क्या, ध्यान देना बेटा, डाइजेशन इज कंप्लीटेड, डाइजेशन जो है वो कंप्लीट होती है कहाँ पे, और डाइजेस्टेड फूड जो है वो क्या है, कहाँ एब्जॉर्ब होता है। आई I mean mean, आप एक शब्द सीधे एक ही शब्दों में कह सकते हो कि जो डाइजेशन कंप्लीट होता है और एब्जॉर्प्शन, I mean digestion और एब्जॉर्प्शन जो कंप्लीट होता है वो इंटेस्टाइन में होता है। सो, आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि इंटेस्टाइन का बहुत बड़ा रोल है, इंटेस्टाइन में ही डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन कंप्लीट हो जाता है। देन बात आती है बेटा आगे द अनडाइजेस्टेड, क्योंकि डाइजेशन तो कंप्लीट हो गई, इसके बाद वेस्टेज भी तो बचे होते हैं, सारे पार्टिकल तो एब्जॉर्ब होंगे नहीं, सारे पार्टिकल डाइजेस्ट तो होंगे नहीं, तो कुछ ऐसे मटेरियल होते हैं जो अनडाइजेस्टेड होते हैं। अनडाइजेस्टेड फूड रिमूव, ये बाहर कर दिए जाते हैं, remove outside by cloaca, cloaca के द्वारा, थ्रू किससे, एनस के थ्रू, थ्रू इनस। यानी एक चीज ध्यान देना कि जब हम थ्रू एनस, यहाँ पे जब हम डायग्राम बनाए थे बेटा, ये वाली डायग्राम आप लोगों को याद होगी कि अभी हमने इसके पहले ही डायग्राम दिया है, कुछ इस ढंग से था बेटा, और हमने इसको कुछ यूं दिखाया था आप लोगों को। अच्छे से ये वीडियो इसके पहले वाली वीडियो में आप लोगों को ये मिल जाएगा। इंड, इंड में आपको प्लेलिस्ट मिलेगा, प्लेलिस्ट में जाके देखें, क्योंकि बहुत से बच्चे कह रहे हैं सर इसका ये वाला पार्ट नहीं मिल रहा है, वो पार्ट नहीं मिल रहा है, तो आप प्लेलिस्ट में जाएं, 1 2 3 4 5 6 7 करके हर चैप्टर का हमने अलग अलग प्लेलिस्ट दिया है। आप प्लेलिस्ट में सारे वीडियो सीरियल वाइज पा सकते हो। आप आई बटन पे क्लिक करोगे वहाँ भी हमारे वीडियो को पा जाओगे, या फिर एंड में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तो बेटा यहाँ पे ध्यान देना कि ये वाली पोर्शन क्या थी, माउथ की थी, जो ब्रांचियल पार्ट है, जो ब्रांचियल पार्ट है कौन सा ब्रांचियल एपर्चर बोला गया है। और यहाँ से जब हम बात करेंगे तो ये वाली पार्ट क्या थी, एट्रियल एपर्चर, ये वाली थी एट्रियल एपर्चर। और इसको यहीं पे अगर हम बात करें, ये वाला पोर्शन क्या है, ये तो हो गया एनस, ये हो गया एनस। और ये एनस घूम के अगर हम इस डायग्राम को थोड़ा और रोटेट करके आपको दिखा दें तो आप लोग क्लियर समझ जाओगे। यहाँ पे क्या था, ये वाली स्पेस जो बनी हुई थी बेटा, ये वाली स्पेस, क्योंकि ये चीज़ें यहाँ पे ऐसे ही स्टार्ट हुई थी कुछ इस ढंग से, लेकिन यहाँ की जो एट्रियल, एट्रियल एपर्चर के पहले जो बनी स्पेस थी, ये वाली स्पेस को कहा गया था क्लोएका। ये था क्लोएका यानी क्लोएकल ओपनिंग। ये था माउथ, यहाँ से फूड मटेरियल वाटर करंट के थ्रू एंट्री किया बक्कल कैविटी में, और बक्कल कैविटी के पास जो फोल्डिंग थी और टेंटिकल था वो अपने कीमोरिसेप्टर आर्गन के साथ इसको आइडेंटिफाई किया और टेंटिकल ने उसको एक्सेप्ट किया कि ये स्मॉल पार्टिकल है, अगर लार्ज होगा तो उसको रिजेक्ट कर देगा। ये पार्टिकल फेरिंग्स के थ्रू यहाँ पे मूव करते हुए चले आए, इधर से इधर से घूमते हुए आ गए ओइसोफेगस में, ओइसोफेगस से चले गए स्टमक के पास, जिसके ऊपर ऑलरेडी लीवर का पार्ट था, जहाँ पे लेफ्ट और राइट लीवर था। जो लेफ्ट लीवर था ये लार्जर इन साइज, राइट वाला क्या था, स्मॉलर इन साइज। देन आगे की तरफ ये पोर्शन, ध्यान देना, स्टमक आगे की तरफ बढ़ा तो ये वाली क्या थी, इंटेस्टाइन थी। ये आप लोगों को अच्छे से डायग्राम याद होगा बेटा, ये इंटेस्टाइन था, ये इंटेस्टाइन है। और इंटेस्टाइन में क्या हुआ, इंटेस्टाइन में फाइनली आप लोग ध्यान देना कि यहाँ पे डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन कंप्लीट हो रहा है बेटा। यहाँ पे ही फूड मटेरियल का डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन दोनों कंप्लीट होता है। और ये चीज़ें जो आप ये ऐसे देख रहे हो, इसको हम थोड़ा लार्ज कर दे रहे हैं जिससे आपको ये पॉइंट क्लियर हो जाए कि यहाँ से क्लोएकल के थ्रू जो मटेरियल यहाँ से होते हुए इस ढंग से ओइसोफेगस, इंटेस्टाइन और रेक्टम, यहाँ पे रेक्टम का भी रोल है, रेक्टम के पास आके एकत्रित हुआ और देन एनस, थ्रू एनस से ये आ गया क्लोएकल ओपनिंग में। अब ये क्लोएकल ओपनिंग में आ गया वेस्ट मटेरियल या अनडाइजेस्टेड मटेरियल, और फाइनली जो एट्रियल साइफान आप कह सकते हो या एट्रियल एपर्चर के थ्रू क्या हुआ, आउटसाइड कर दिया गया। कौन सा चीज, अनडाइजेस्टेड मटेरियल। और जो यहाँ पे था इंजेशन, इंजेशन में क्या हुआ, सारी फूड मटेरियल को जो यूजफुल थे उसको इनटेक किया गया या अंदर लिया गया। <coughs> सॉरी, आई होप आप लोगों को ये पूरी वीडियो क्लियर हो गई होंगी। अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, लाइक का बटन जरूर दबाएं और कमेंट बॉक्स में जरूर जाके बताएं कि आपको ये मैटर क्लियर है, और नोट्स को बेटा कंप्लीट करते रहें। Thank you for watching my video.